तो क्या jhanak के लिए सब कुछ खत्म हो चुका है? क्या है ऐसा इस लिफाफे में जिसके कारण jhanak इतनी अपसेट नजर आ रही है? क्या है ऐसा लिफाफे में जिसके कारण jhanak का करियर पूरी तरीके से दांव पर लगा गया? और क्या है ऐसा इस लिफाफे में जिसके कारण jhanak ने इस शो को छोड़ने का फैसला बना लिया? आइए जानते हैं इस लिफाफे की पूरी खबर को और जानते हैं jhanak के आने वाले नए सफर को, जो jhanak अब अपने इस शो को छोड़कर एक नया बहुत बड़ा सफर शुरू करने जा रही है। नमस्कार दोस्तों, आप सभी का स्वागत है Times Of Media में, जहां पर मैं वेणु कुमार आपके अपने पसंदीदा शो jhanak से जुड़े एक और बड़े अपडेट को लेकर आप सभी के सामने हाजिर हूं। जहां पर मैं आपको बताऊं तो jhanak के हाथ में एक लिफाफा होगा, आपने ध्यान से देखा होगा, और इसी लिफाफे के कारण बेचारी jhanak का मुंह लटका हुआ है। jhanak का मुंह नहीं लटका हुआ, उसका करियर दांव पर लटका हुआ है, उसकी पूरी जिंदगी लटकी हुई है इसी लिफाफे के अंदर। और इस लिफाफे को दिया है किसी और ने नहीं बल्कि शो के प्रोड्यूसर ने। हालांकि इस शो के लिफाफे के प्रोड्यूसर की पूरी कहानी जानने से पहले आपको जानना होगा कि एपिसोड में क्या हुआ। मैं बताऊं दोस्तों, आज जब एपिसोड की शुरुआत होती है तो jhanak और अनिरुद्ध या फिर यूं कहें कि अपने गुरुजी रुद्र प्रताप सिंह दोनों शो को छोड़कर जाने का फैसला करते हैं। लेकिन ऐन मौके पर शो के असली प्रोड्यूसर साहब आते हैं, साथ में बृजभूषण भी रहते हैं। वो आते हैं दोनों और दोनों क्या करते हैं, jhanak और रुद्र प्रताप सिंह को रोक लेते हैं। उन्हें बोलते हैं कि पहले तो तुम दोनों रुक जाओ, पहले तुम दोनों में से कोई एक शो को या फिर इस पूरे ऑडियंस को माफी मांगो, शो में लाइव, लाइव टेलीकास्ट होगा, वहां पर जाके माफी मांगो, तभी तुम दोनों में से किसी एक को यहां से जाने दिया जाएगा। यदि तुम दोनों में से किसी एक ने माफी नहीं मांगी तो तुम दोनों के साथ गुंडागर्दी जबरदस्ती की जाएगी और तुम लोग यहां से नहीं जा सकते। जिसके बाद रुद्र प्रताप सिंह बोलते हैं कि आपको जो करना करिए, हम लोग नहीं मांगेंगे माफी। जिसके बाद बृजभूषण कहते हैं, कहते हैं कि रुद्र प्रताप सिंह चलो तुम तो नहीं मांगोगे ना माफी, jhanak तो मांग सकती है, चलो तुम अपने आप में हस्ती हो, सेलिब्रिटी हो, तुम एक बहुत बड़े कोरियोग्राफर हो, तुमने शो के लिए बहुत कुछ किया है, इस शो से जुड़े हुए इतने सालों से, लेकिन तुम्हें यह तो पता होना चाहिए भाई कि तुम कम से कम jhanak से माफी मंगवा सकते हो, क्योंकि कल नहीं तो परसों आई लड़की है जिसके लिए तुम अपना करियर दांव पे लगा रहे हो। ऐसा ना हो जाए कि रुद्र प्रताप सिंह इस लड़की के चक्कर में अपना सब कुछ गंवा बैठो और बाहर जाओ तो तुम्हें कुछ काम ही ना मिले और रोड पर उतर जाओ, सड़क पर उतराओ। ऐसा कहने के बाद रुद्र प्रताप सिंह फिर भी यही सोचते हैं कि कुछ भी हो जाए jhanak माफी नहीं मांगेगी, और jhanak भी ये बोलती है कि मैं माफी नहीं मांगूंगी। फिर क्या था, शो के प्रोड्यूसर गुंडागर्दी करते हैं, जबरदस्ती बोलते हैं अपने लोगों से कि ये देखो इन दोनों कहीं नहीं जाने देना, ये लोग इसी शो में ऐसे बने रहेंगे जब तक ये माफी ना मांगे। फिर क्या था, रुद्र प्रताप सिंह और jhanak दोनों फंस गए। अब दोनों चाह कर ही बाहर नहीं जा सकते, या फिर यूं कहें कि ये इनकी किस्मत है जो इन्हें रोक रही है, क्योंकि jhanak का इस शो से एग्जिट होना शायद भगवान को मंजूर नहीं है और jhanak को शायद आगे परफॉर्म करना होगा, इसीलिए jhanak को और रुद्र प्रताप सिंह को इस शो के मेकर्स रोक लेते हैं, जिसके बाद ये दोनों रुक तो जाते हैं, लेकिन असली माजरा शुरू होगा इसके बाद। दरअसल दोस्तों अब ये सारी कहानी को सुन चुका है आदित्य कपूर। आदित्य कपूर पहले से ही jhanak को सपोर्ट करना चाह रहा है, वो मौका ढूंढ रहा है कि कहां से कैसे वो jhanak की मदद कर सके, और आज जब उसे पूरी कहानी पता चलती है तो वो अपना, अपना फोन निकालता है सबसे पहले और किसी को फोन घुमाता है। यानी आदित्य कपूर साहब ने किसी कनेक्शन को, किसी सोर्स को याद किया, यानी कुल मिलाकर आदित्य कपूर साहब अपना सोर्स लगा रहे कि किसी भी तरीके से भाई पहले तो मैं jhanak को शो से जाने से बचा लूं, इसके बाद वो jhanak की एंट्री पे, jhanak के वापस आने वाले राउंड पे फोकस कर सके। लेकिन इन सभी के बीच एक बहुत बड़ी खबर ये भी आती है कि भाई प्रोड्यूसर साहब आते हैं और ऑडिटोरियम के अंदर जब परफॉर्मेंस चलते रहते हैं jhanak के पास जाकर बैठ जाते हैं।
ज़बरदस्ती करते हैं, उससे अलग टोन में बात करते हैं, jhanak को डराने की कोशिश करते हैं, पहले उसका पूरा मोरल डाउन कर देते हैं, उसे डीमोटिवेट कर देते हैं। फिर क्या था, jhanak पूरी तरीके से थक जाती है, हार जाती है, सोचती है कि भाई अब मैं क्या ही करूँ। जिसके बाद प्रोड्यूसर साहब आते हैं, jhanak को एक झूठा लिफाफा पकड़ाते हैं जिसमें बहुत कुछ मैटर लिखा हुआ रहता है। मैटर हालांकि jhanak को पढ़ने का मौका नहीं मिलता है। प्रोड्यूसर साहब यही बोलते हैं कि जाओ स्टेज पर पूरा पढ़ दो और सभी को माफ़ी मांग दो, इससे तुम्हारे गुरुजी की इज्जत भी बच जाएगी, गुरुजी का करियर भी बच जाएगा। और क्या तुम ऐसी लड़की हो कि तुम्हारे कारण तुम चाहते हो कि किसी और की ज़िंदगी बर्बाद हो? क्या तुम चाहती हो कि जो रुद्र प्रताप सिंह ने तुम्हारे लिए इतना सब कुछ किया वो अपना नाम खराब कर ले तुम्हारे चलते हुए, उनका करियर दांव पर लग जाए तुम्हारे चलते हुए? ऐसा कहने के बाद बेचारी jhanak क्या ही करती। jhanak बेशक ही दूसरों के बारे में सोचने वाली है, अपने बारे में भले ही ना सोचे। और जब बात रुद्र प्रताप सिंह गुरुजी की बात हो रही हो तो भाई आज जो jhanak को मौका मिला, इतना सब कुछ हुआ है, वो रुद्र प्रताप सिंह की वजह से हुआ है। इसलिए jhanak अपना एहसान उतारना चाहती है, या फिर यूँ कहें कि बदले में उन्हें कुछ तो देना चाहती है, यानी उनका करियर तो खराब नहीं करना चाहती है। और ऐसे में उन्हें बचाने के लिए jhanak सोचती है कि क्यों ना मैं ही जाकर खुद माफ़ी मांग लेती हूँ। जिसके बाद jhanak जाती है और माफ़ी मांगती है और लिफाफे में जो लिखा रहता है उसे पढ़ने की कोशिश करती रहती है। लेकिन जब jhanak आगे बढ़ती है, पहले तो jhanak ये बोलती है कि मैं jhanak रैना ये कोशिश करूंगी, ये बोलती हूँ कि हाँ मुझसे गलती हो गई है, मैंने किसी कंटेस्टेंट की जगह खाई। ये सब कुछ जब पढ़ने की बारी आती है तो jhanak नहीं पढ़ती है, क्योंकि दोस्तों jhanak अपना गला कटवा सकती है, jhanak खुद को मार सकती है, लेकिन jhanak कभी भी ऐसा नहीं करना चाहती है जिसकी वजह से jhanak अपने आप को आईने में झांक कर ना देख सके। क्योंकि आज जो jhanak के साथ लिखा जा रहा ना, उसमें कहीं ना कहीं jhanak अपना ईमान ईमान दांव पे लगाइए भाई। jhanak के चरित्र पर है, jhanak अन्याय नहीं कर सकती है खुद के साथ, भले ही वो न्याय ना कर पाए लेकिन किसी और के साथ अन्याय नहीं कर सकती है। और बात जब गुरुजी को, क्योंकि इसमें लिखा हुआ है कि गुरुजी ने ये सब कुछ jhanak को करने बोला था करके, यानी बृजभूषण साहब ने इस लिफाफे को प्रोड्यूसर को दिया और बोला कि जाकर ऐसा करो, यानी बृजभूषण के तलवे चाट चाट कर शो का प्रोड्यूसर को भी ये बात समझ में नहीं आ रही है कि असली टैलेंट कहाँ है, बृजभूषण के पास है कि रुद्र प्रताप सिंह के पास है, अरे वो शनाया के पास है कि jhanak के पास है, पहचानने की कोशिश करो भाई। और वो बोलते हैं ना कि ना असली हीरे की जो परख होती है ना वो जौहरी को ही होती है, और यहाँ पे ऐसा कुछ है नहीं। इसीलिए भाई अब कैसे पता चलेगा इनको कि jhanak असली हीरा है या नकली हीरा है। बेशक ही इनके सामने अभी अंधियारा छाया हुआ जो जल्दी हटने वाला है, क्योंकि आदित्य कपूर ने फोन लगा दिया किसी खास को। लेकिन इसके पहले इसके पहले दोस्तों jhanak ने पूरी बात बोल दी और jhanak ने यह बोल दिया कि मेरे साथ गलत हुआ है, मेरे को शो के प्रोड्यूसर ने और ये सारे लोगों ने मुझे जबरदस्ती बातें बोलने को कही हैं, इसलिए मैं सारी बातें बोल रही हूँ और मैं मानती हूँ कि मैंने कुछ गलत नहीं किया, बाकी जिसको जो सोचना सोचे, ऐसा बोलती है jhanak, जिससे बृजभूषण के होश उड़ जाते भाई, उनके पैरों तले जमीन खिसक जाती है, उनके चेहरे का रंग बदल गया, उनका सर का आसमान फट गया। और ऐसा ही प्रोड्यूसर के साथ भी हुआ। प्रोड्यूसर ने सोचा नहीं था कि भाई ये लड़की जाएगी वहां माफी मांगने के बदले कुछ और ही बात करेगी, इसीलिए अब सारे लोगों को झटका लगा। जिसके बाद jhanak एक बात बोलती है कि चलो भाई ये सारी कीचड़ है, दलदल है, ये सारे लोग गंदे हैं, इसलिए मुझे यहाँ पे नहीं रहना है, मैं यहाँ नहीं रह सकती हूँ, इसलिए मुझे यहाँ से निकल जाना है। ऐसा बोल के ये भी बोलती है कि मैं शो को छोड़कर जाने का फैसला कर रही हूँ अपने ही मन से, मैं jhanak रैना अपने पूरे तन मन धन से होशावास में इस शो को छोड़कर जाने का फैसला करती हूँ।
ऐसा jhanak बोल देती है और jhanak इस शो को छोड़कर जा ही रही होती है स्टेज की तरफ कि तभी बृजभूषण साहब को अचानक से खुशी होने लगती है। अरे भाई खुशी क्यों ना हो, वो यही तो चाहते थे कि कैसे भी करके jhanak इस शो को छोड़कर चले जाए, लेकिन माफी मांगना था, ये भी तो आज jhanak ने बोल दिया कि चलो मुझे माफ कर दो वगैरह वगैरह। लेकिन आज jhanak ने बैंड भी तो बजाई है, लेकिन अभी jhanak स्टेज से पूरी तरीके से उतरी नहीं है, क्योंकि यहाँ पे एपिसोड खत्म हुआ और आदित्य कपूर ने जो फोन लगाया ना, उसके बाद jhanak की परफॉर्मेंस भी आने वाली है और jhanak वापस परफॉर्म भी करेगी और अपना डंका भी बजाएगी और साथ ही साथ सबके लिए सब कुछ फिर से शुरू करेगी, क्योंकि अभी jhanak के लिए कुछ खत्म नहीं हुआ है, बल्कि अभी jhanak यहाँ से एक नया सफर शुरू करेगी। जिस शो को छोड़ा है ना, उसी शो के भारी डिमांड होगी jhanak को वापस स्टेज पर लाने के लिए। यही लोग तरसेंगे देखना, jhanak वापस आ जाओ डांस करो करके, यही लोग मरेंगे, क्योंकि jhanak का समय जल्द ही आदित्य कपूर बदलने वाला और वापस ही अनिरुद्ध भी आने वाला अर्शी को लेकर, जिसके बाद हाई वोल्टेज ड्रामा और हाई वोल्टेज तमाशा भी होने वाला है। तो दोस्तों ये थी आज आपकी खास फेवरेट शो jhanak से जुड़ी एक और बहुत बड़ी अपडेट। आपको कैसी लगी वीडियो? मैं उम्मीद करूंगा वीडियो अच्छी लगी होगी। यदि वीडियो अच्छी लगी हो तो बेशक वीडियो को लाइक करें दोस्तों, शेयर करें और सब्सक्राइब जरूर करें, ताकि आप ना अपने सारे पसंदीदा शो और खास करके jhanak, जो कि आपका one of the most favourite serial है, उससे भी जुड़े सारे अपडेट को आप सबसे पहले पा सके। मैं वेणु कुमार आपके ही सामने आपके ही ये पसंदीदा शो jhanak से और बाकी अन्य शो से भी जुड़े एक और ताज़ा तरीन और latest shocking upcoming twist high voltage ड्रामे सभी को लेकर, सारे अपडेट को लेकर आप सभी के सामने जल्दी हाजिर होऊंगा। तब तक मुझे दे अलविदा और स्क्रीन पर मौजूद उसको देखते रहें और jhanak देखें स्टार प्लस एनी और स्टार प्लस पर और एनी टाइम देखें डिज्नी प्लस हॉटस्टार पर। कमेंट करके राय दे, मुझे अलविदा दे और अपना ध्यान रखें। Bye bye, take care.